नमस्कार, ABP Ganga के वेब बुलेटिन में आपका स्वागत है। मेरठ से मैं हूं सनुज शर्मा। मेरठ से बड़ी खबर आ रही है और बड़ी खबर यह है कि मेरठ नकली फूड सप्लीमेंट, प्रोटीन और स्टेरॉइड की मंडी बनता जा रहा है। पुलिस लगातार ऐसे लोगों को पकड़ रही है, उन्हें सलाखों के पीछे भेज रही है, लेकिन अचानक से कोई नया गिरोह सामने आ जाता है और ये पता चलता है कि नकली फूड सप्लीमेंट और प्रोटीन है, उसको बनाने का जो काम है वो रुकने का नाम नहीं ले रहा है। लिसाड़ी गेट थाना पुलिस ने ऐसे ही एक गिरोह के तीन सदस्यों को गिरफ्तार किया है और उन सदस्यों के पास से बड़ी मात्रा में जो नकली प्रोटीन है वो बरामद किया है। सबसे बड़ी बात ये निकलकर सामने आ रही है कि ये गिरोह पिछले दो साल से नकली प्रोटीन, स्टेरॉयड और तमाम चीज़ें बनाने का काम कर रहा था और मेरठ के आसपास के ज़िलों में इस माल की सप्लाई कर रहा था, साथ ही दिल्ली तक भी इसकी सप्लाई की जा रही थी। सबसे बड़ी बात यह भी है कि लगातार दबिशें दी जा रही हैं, लगातार लोग पकड़े जा रहे हैं। अब तक करोड़ों रुपए का नकली फूड सप्लीमेंट, स्टेरॉयड, तमाम चीज़ें पकड़ी जा चुकी हैं। पुलिस के पैरों से हर बार इसलिए ज़मीन निकल जाती है कि पुलिस एक गैंग पर कार्रवाई करती है, लेकिन अचानक से पता चलता है कि जो दूसरा गैंग है वो सक्रिय हो जाता है। करोड़ों अरबों रुपए का ये प्रोटीन का, जो नकली प्रोटीन और नकली फूड सप्लीमेंट का कारोबार है, ये करोड़ों रुपए का कारोबार है। चंद पैसों के लालच में ये लोग ना जाने कितने लोगों की जिंदगी से खिलवाड़ कर रहे हैं। पुलिस पूछताछ में ये बात भी निकलकर सामने आई है कि मेरठ शहर के कई ऐसे जिम संचालक हैं कि जहां पर ये नकली फूड सप्लीमेंट और जो प्रोटीन है उसकी सप्लाई की जा रही थी। पुलिस अब ऐसे लोगों पर भी शिकंजा कसने जा रही है जो इस गिरोह से नकली प्रोटीन खरीद रहे थे, लोगों की जिंदगी से खिलवाड़ कर रहे थे। ऐसे लोगों पर भी सख्त एक्शन लेने की जो तैयारी है वो की जा रही है। हम आपको सलाह देना चाहेंगे कि यदि आप प्रोटीन या फूड सप्लीमेंट खरीदने जा रहे हैं तो थोड़ा सा सावधान हो जाएं, कहीं ऐसा ना हो कि चंद पैसे बचाने के लालच में आप अपनी ज़िंदगी में जहर घोल लें, आपके स्वास्थ्य पर इसका बुरा असर पड़े। दूसरी बड़ी खबर की बात कर लेते हैं और दूसरी बड़ी खबर है परीक्षितगढ़ के सोना गांव से। यहां गन्ना क्रय केंद्र पर चौकीदार का शव मिलने से सनसनी फैल गई। तुरंत ही आसपास के जो ग्रामीण हैं वो मौके पर इकट्ठा हो गए, पुलिस को सूचना दे दी गई। पुलिस ने शव का पंचनामा भरकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है। परिजनों का आरोप है कि ये हत्या की गई है और उन्होंने हत्या की आशंका जताई है, जबकि पुलिस हत्या सहित कई बिंदुओं पर जांच कर रही है कि आखिर जो चौकीदार का शव मिला है उसके पीछे की असली वजह क्या है। चौकीदार अपने घर के लोगों से कल उसने बात की थी, लेकिन अचानक से फोन स्विच ऑफ आया और जब घर के लोगों से बात नहीं उन्हें चिंता हुई, तब जाकर ये पता लगा कि चौकीदार का जो शव है वो गन्ना क्रय केंद्र पर ही पड़ा मिला। तीसरी बड़ी खबर यह है कि मेरठ पुलिस ने शहर और देहात के इलाकों में सघन चेकिंग अभियान चलाया।
शहर के जो तमाम बड़े पॉइंट्स हैं और देहात के इलाकों के जो तमाम बड़े पॉइंट्स हैं, वहां पर पुलिस तैनात कर दी गई थी। पुलिस ने लोगों के वाहनों की चेकिंग की, दोपहिया वाहन और चौपहिया वाहनों की चेकिंग की गई। कई ऐसे वाहन मिले कि जिनके कागजात ही नहीं थे, कई ऐसी बाइक थी कि जिन पर नंबर ही नहीं थे। ऐसे वाहनों को पुलिस ने सीज कर दिया। कई ऐसे वाहन चालक थे जिनके चालान भी काट दिए हैं। एसएसपी रोहित सिंह सजवाण के निर्देश पर ये जो कार्रवाई है वो की गई है। पुलिस की अलग अलग टीमें बनाई गई हैं। इसके पीछे पुलिस की दो वजह हैं। पहली ये कि चेकिंग में तमाम ऐसे जो वाहन स्वामी हैं जो कायदे कानून नियम ताक पर रख रहे हैं वो लोग पकड़ में आ जाते हैं। दूसरा, पब्लिक से जो तालमेल है वो तालमेल भी बन जाता है, जिसकी वजह से कई घटनाओं का खुलासा पुलिस आसानी से कर लेती है और कई घटनाओं को बेहद आसानी से पुलिस रोक भी सकती है। चौथी बड़ी खबर है और चौथी बड़ी खबर यह है कि मेरठ में शहर के कई ऐसे इलाके हैं कि जहां पर कूड़ा जलाया जा रहा है। सुबह के वक्त जब लोग मॉर्निंग वॉक करने जाते हैं तो कई जगह कूड़े में आग लगी हुई मिलती है, कई जगह जो धुएं के गुब्बार हैं वो नजर आते हैं। और सबसे बड़ी बात यह है कि पर्यावरण को प्रदूषित करने वाले ये लोग अपने कारनामों से बाज नहीं आ रहे हैं। मेरठ नगर निगम ऐसे लोगों पर सख्त एक्शन नहीं ले रहा है। शायद मेरठ नगर निगम की इसी लापरवाही की वजह से इन लोगों के हौसले बुलंद हैं जो कूड़े और करकट को डस्टबिन में या डोर टू डोर कूड़ा उठाने वाली गाड़ी में डालने से गुरेज करते हैं, बल्कि सड़क पर डालकर उसमें आग लगा देते हैं। और इस आग की वजह से जो मेरठ का पर्यावरण है वो काफ़ी प्रदूषित हो रहा है। शहर के तमाम ऐसे इलाके हैं कि जहां की वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रही है, जिसमें जगह-जगह आग लगी हुई दिखाई जा रही है, जगह-जगह धुएं के गुब्बार दिखाए जा रहे हैं। और नगर निगम से लोग ये अपील करते नजर आ रहे हैं कि शहर में जो लोग भी कूड़ा करकट जला रहे हैं, ऐसे लोगों के खिलाफ मेरठ नगर निगम सख्त एक्शन ले ताकि पर्यावरण को प्रदूषित होने से बचाया जा सके। मेरठ से वेब बुलेटिन के लिए आज इतना ही। मुझे दीजिए इजाजत। नमस्कार।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।